Welcome back to working thoughts. आज इस सेशन में reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो झारखंड के सभी एग्ज़ाम, रेलवे के एग्ज़ाम्स जिसमें भी reasoning पूछे जाते हैं उसके लिए इम्पोर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है कि डोंकी को 88 कोड किया जाता है, ठीक है। तो इस टाइप के कोडिंग में दो तरह का यूज़ होता है, या तो दो डायरेक्टली उसका प्लेस है, जो प्लेस वैल्यू है उसको ऐड कर दें, या फिर उसका रिवर्स को लेकर ऐड कर दें। जैसे पहले प्लेस वैल्यू को ऐड करते हैं डोंकी, तो डी का यहाँ कितना होता है, चौथे नंबर पे होता है। ओ कितना नंबर पे होता है, पंद्रह नंबर पे होता है। फिर एन कितना नंबर पे होता है, चौदह नंबर पे होता है। के कितना नंबर पे, ग्यारह नंबर पे। ई कितना नंबर पे है, पाँच नंबर पे। और वाई कितना नंबर पे है, ग्यारह नंबर पे। तो देखिए पंद्रह और पाँच कितना हो गया, बीस हो गया। पंद्रह और पाँच कितना हो गया, पंद्रह, और प्लस यहाँ देखिए वाई कितना होता है, चौबीस नंबर पे होता है, ठीक है। वाई जो होगा ये चौबीस नंबर पे होता है, पच्चीस नंबर पे होता है, सॉरी वाई जो होता है पच्चीस नंबर पे होता है जेड के पहले, ठीक है। तो पंद्रह और पाँच बीस हो गया। अब देखिए यहाँ पाँच मान लेते हैं तो बाद में जो भी होगा माइनस एक कर देंगे, ठीक है। तो पच्चीस पाँच कितना हो गया, तीस हो गया। तो बीस और तीस कितना हो गया, पचास हो गया, ठीक है। और यहाँ भी माइनस एक कर देते हैं और इसको पंद्रह बना लेते हैं, और यहाँ कितना हो गया, यहाँ भी पंद्रह बना लेते हैं, यानी कि जो भी होगा पहले माइनस चार कर देंगे। तो यहाँ पर पंद्रह और यहाँ पर कितना हो गया, पंद्रह हो गया। पंद्रह और पंद्रह तीस हो गया, पचास तीस अस्सी हो गया, ठीक है, अस्सी हो गया। अब अस्सी में जो है कितना माइनस कर देना, हमको एक्स्ट्रा कितना लिए थे, इतना ही लिए थे, यानी कि माइनस छः कर देंगे तो यहाँ कितना हो गया, चौहत्तर आ गया। लेकिन इसका कितना है, अट्ठासी है, यानी इस तरह नहीं होगा, हमको रिवर्स इसका नंबर लेके एक बार चेक करना होगा। जैसे ए का एक हो गया तो इसका रिवर्स क्या होता है, जैसे आगे से एक हुआ तो पीछे से कितना होगा, जेड होगा। जेड कितना, छब्बीस नंबर पे। और हमको पता है कि जो लेटर है और उसका रिवर्स लेटर का सम कितना होता है, सत्ताईस होता है, ठीक है। तो इससे तो नहीं हुआ, अब हम रिवर्स लेके देखेंगे। तो डी कितना नंबर पे होता है, चार नंबर पे। अब कितना, तेईस अगर ऐड कर दिए तो ये कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा, या सत्ताईस में से चार माइनस कर दिए तो तेईस हो गया।
ठीक है, तेईस नंबर पे होगा, सिर्फ नंबर निकालना है, ये डब्लू का नंबर है, लेकिन हमको कोड के रूप में नंबर निकालना है तो डायरेक्टली हम नंबर ही लिख लिए। अब क्या हो गया, ओ हो गया। ओ कितना नंबर पे होता है, पंद्रह नंबर पे होता है। सत्ताईस में से पंद्रह किया है तो क्या हो गया, बारह हो गया। ठीक है, फिर एन चौदह नंबर पे हो गया तो तेरह हो गया। फिर देखिए कि ये जो हो गया कितना नंबर पे, ग्यारह नंबर पे, और इसका कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। फिर ई कितना नंबर पे होता है, पाँच नंबर पे, और ये हो गया बाईस हो गया। फिर वाई कितना नंबर पे हो गया, चौ पच्चीस नंबर पे होता है, सत्ताईस में पच्चीस गया तो क्या हो गया, दो हो गया। अब आप इसको ऐड कर दीजिए, ठीक है, अब इसको ऐड कर दीजिएगा तो उसी तरह भी या डायरेक्टली भी ऐड कर सकते हैं। डायरेक्टली इसको सम करेंगे, तीन दो पाँच, तीन आठ, छः चौदह और चार कितना हो गया, चौदह चार अठारह का आठ, हाथ में रहा एक, दो एक तीन, एक चार पाँच छः दो आठ, देखिए अट्ठासी आ रहा है, यानी रिवर्स का ही सम है। ठीक है, उसी तरह स्पैरो को भी चेक करेंगे तो स्पैरो को जब रिवर्स में चेक करेंगे तो ये भी कितना आ जाएगा, सेवेंटी नाइन ही आएगा। तो उस बेसिस पे आप पीजन करके देखिए, पीजन तो पी कितना नंबर पे होता है, सोलह नंबर पे, ये कितने पाँच पे, ये कितना पे। देखिए एग्जाम में जो है डायरेक्टली आप जो है यहाँ बताने के लिए सिर्फ लिख रहे हैं, आप डायरेक्टली जो है आप इसको याद करके लिखिएगा, ठीक है, प्रैक्टिस से याद हो जाएगा उसका रिवर्स। जैसे जी का सेवन हुआ, अब ट्वेंटी सेवन में सेवन चला जाएगा, कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, तो आप डायरेक्टली लिखिए। तो ये नाइन हुआ, ये कितना हो गया, पंद्रह हो गया, और ये कितना हो गया, चौदह हो गया। तो ये तो पता है इसका रिवर्स कितना होगा, तेरह होगा, इसका रिवर्स कितना हो गया, बारह हो गया। सत्ताईस बनाना है सिर्फ, या सत्ताईस में से पंद्रह माइनस कीजिए, ऐसा नंबर लिखिए सत्ताईस सम हो जाए। ये कितना हो गया, अट्ठारह हो गया, ये कितना हो गया, बीस हो गया, ये कितना हो गया, बाईस हो गया, और ये कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। अब इसको ऐड कीजिए, दो प्लस एक तीन, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह तीन सोलह का छः, हाथ में रहा एक, एक एक दो तीन चार, तो छः दो आठ प्लस एक नौ, तो इसका करेक्ट वैल्यू क्या हो जाएगा, छियानवे हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, which figure from the option will replace the question mark in the following series. ठीक है, तो जो दिया गया है इसमें से क्वेश्चन मार्क के जगह पे क्या होगा ये निकालना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पैटर्न को और नेक्स्ट पैटर्न को देखिए, डी जो है और ये आपस में क्या हो गया है, डी और ये आपस में क्या हो गया है, रिवर्स चला गया है। तीन जो है यहाँ आ गया है, देखिए तीन जो है यहाँ पर यहाँ आ गया और ये यहाँ आ गया है, और फिर ये कहाँ यहाँ और ये यहाँ चला गया है इसमें। नेक्स्ट वाले में देखिए इसके बेसिस पे हुआ क्या चेंज हुआ है, तीन जो है मेरा यहाँ पे आ गया है, ठीक है, और ये जो है यहाँ चला गया है, ठीक है, ये यहाँ, ये यहाँ और ये जो है यहाँ चला गया है, ठीक है, ये वाला जो है यहाँ चला गया है, ये यहाँ चला गया है, ठीक है, और डी जो है नहीं, देखिए इसमें ये जो है वन प्लेस करके मूव किया है, ये इसमें चला गया है, ये इधर चला गया और ये फिर इधर चला गया है। फिर यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, इसके बेसिस पे हुआ होगा। अब छः जो है यहाँ आ गया, ये भी जो है इस तरह करके रिप्लेस हुआ, ये बराबर देखिए यहाँ आ गया, ये यहाँ आ गया, ये यहाँ आ गया है और ये यहाँ चला गया है। तो अगर देखिएगा तो अब यहाँ पर क्या होगा, इसके बेसिस पे हुआ। देखिए पहला पैटर्न ये वाला चला, दूसरा पैटर्न ये चला, फिर तीसरा में इसी तरह का पैटर्न हो गया, चौथा में जो है इस टाइप के पैटर्न को यूज़ करेंगे। तो ये पैटर्न क्या है कि ये जो है यहाँ चला जाएगा, ये यहाँ चला जाएगा, ये यहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो ये जब तीन यहाँ आ गया, डी यहाँ आ गया, फिर एस यहाँ आ गया, फिर इसमें क्या चला जाएगा, जीरो यहाँ चला जाएगा, ठीक है, जीरो यहाँ चला गया, ये बराबर जो है यहाँ आ गया, सिक्स जो है यहाँ चला गया। ये देखिए कौन सा है, सिक्स जीरो बराबर, आ, कौन सा है, सिक्स जीरो बराबर थ्री डी एस, बी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इतना एग्जाम में इतना टाइम ना निकाल कर ऐसा कुछ करना है, इसका करेक्ट आंसर तो बी होगा, बट समय बचाने के लिए हम क्या करेंगे कि डायरेक्ट अगर बीच वाला को देखेंगे तो देखिए इस पैटर्न में क्या है, इस पैटर्न में अगर यहाँ पर देखेंगे तो थ्री देखिए यहाँ पर आ गया है, यहाँ देखिए थ्री जो है यहाँ पर आ गया है। इस पैटर्न में जो है ये बराबर जो है बीच में चला गया है, ठीक है। फिर इस पैटर्न में देखिए ये बराबर जो है बीच में चला गया है। इस पैटर्न में क्या हो गया, तीन जो है यहाँ पर चला गया है, ठीक है। ये देखिए इस पैटर्न में क्या हो गया, अगर बीच में कौन है, बीच वाला में देखिएगा तो बीच में कौन आ गया है, डी आ गया है, सॉरी बीच में कौन आ गया, बराबर जो है यहाँ से चला गया है, फिर तीन जो है यहाँ से आया है, ठीक है। फिर देखिए इसमें जो चेंज किए इसमें हो गया, इसमें जो चेंज किए इसमें हो गया। अब इसमें अगर देखेंगे अब इसमें देखेंगे तो बीच में कौन है, तीन है, तो फिर से देखिए नीचे वाला यहाँ चला गया है। ये देखिए ये और ये पैटर्न सेम है, तो ये और ये पैटर्न सेम होगा और सेम होने के बाद यहाँ पर चेंजेस हो जाएगा। फिर यहाँ से जो है बराबर को बीच में ला देंगे, इसी टाइप करेंगे, ये वाला जो है बराबर बीच में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बीच में कौन है, बराबर है, ठीक है। तो ये वाला जो होगा इस बेसिस पर भी हम बोल सकते हैं ये करेक्ट आंसर है। अब इसमें से जो है आपको समीकरण को सही बनाने के लिए किन दो चिन्हों को आपस में बदलना होगा। अभी तो यह बराबर है, लेकिन अगर आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो 18 के बराबर नहीं आएगा। तो आपको दो चिन्हों को आपस में चेंज करना होगा ताकि इक्वेशन का आंसर कितना 18 आ जाए। तो हम क्या सीखें कि पहले भाग को टारगेट करेंगे, तो भाग और गुणा में चेंज करना होगा। जहाँ भाग है वहाँ पर क्या दीजिए, गुना दीजिए, और जहाँ जो है गुना है वहाँ भाग दीजिए, यानी यहाँ भाग देंगे, ठीक है। देखिए जब इसको भाग दे रहे हैं तो ये भी क्या कट जा रहा है, ठीक है। और इसको कर रहे हैं पहले तो भाग का काम करते हैं तो ये कितना हो गया, तीन हो गया। फिर गुना का काम करते हैं तो कितना बड़ा हो जाएगा, देखिए ये कितना बहुत बड़ा हो जाएगा ना, ये नंबर चूँकि बहुत बड़ा हो गया और बस आपको 18 लाना और प्लस माइनस ही करना है, तो ये वाला तो इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत बड़ा नंबर हो गया, आपको लाना 18 ही है। अब क्या करेंगे, अब तो भागा गुना है नहीं, अब जस्ट जो है अब किन्हीं एक को लेके चलिए, ठीक है, तो प्लस वाले को ही लेके चलते हैं, इसको देखिए तो आ, प्लस और गुना को आपस में चेंज करना है, तो 144 भागा 12 गुना 16 फिर गुना तीन, प्लस और गुना को, यानी कि गुना यहाँ पर गुना है तो ये क्या देना होगा आपको, प्लस देना होगा, ठीक है। यहाँ पर कितना देना होगा, प्लस देना होगा, तीन और माइनस क्या हो गया, चौदह हो गया, ठीक है। जब इसको कटा दिए तो ये बारह हो गया, बारह गुना सोलह अगर कर देते हैं तो कितना हो जाता है, पचक बहत्तर का दो हाथ मेरा सात, ये हो गया एक सौ बिरानवे। अब देखिए एक सौ बिरानवे में तीन माइनस चौदह करेंगे तो क्या आएगा, ये भी नहीं आएगा। फिर इसको देखिए माइनस वाला को करके देखिए माइनस, और ये भी नहीं हो गया, ये भी नहीं हो गया। इसको करके देखिए माइनस और प्लस को, तो ये कितना हो गया, ये तो अब बारह का बारह रहेगा और यहाँ पर माइनस छः हो गया गुना तीन होएगा प्लस चौदह हो गया। इसको करके देखिएगा तो बारह और चौदह कितना हो गया, छब्बीस हो गया। छब्बीस में से अट्ठारह चला गया तो ये कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो ये भी नहीं हुआ। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ये होगा। अब इसको चेक करके देख सकते हैं, यानी ये भी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ। चेक कीजिए तो ये कितना हो गया, एक सौ चौवालीस भागा, तो यहाँ पर बारह हो गया, भाग का काम तो पहले हो गया। अब प्लस है, छः है, माइनस गुना के जगह माइनस देंगे, तीन है और गुना कितना देंगे, चौदह देंगे, माइनस से हम चौदह, तो ये कितना हो गया, चौदह तिया बयालीस, माइनस के जगह हम कितना दे दिए, चौदह दे दिए, तो चौदह तिया कितना हो गया, बयालीस हो गया। और देखिए अब यहाँ पर क्या हो गया, बारह प्लस छः हो गया अट्ठारह, ये तो माइनस में आना लगा, ये भी नहीं, ये कैसे होगा, सभी गलत हो गया। यानी कि इसका मतलब है कि कहीं हम लोग मिस्टेक किए हैं। यानी इसी को दोबारा चेक करते हैं, एक सौ चवालीस भागा बारह प्लस छः गुना तीन माइनस चौदह, तो इसको चेंज कीजिए, एक सौ चवालीस भागा बारह माइनस छः गुना तीन प्लस चौदह, तो ये कितना हो गया, बारह माइनस अट्ठारह प्लस चौदह, ये कितना हो गया, छब्बीस, ये कितना हो गया, छब्बीस, छब्बीस में से अट्ठारह गया तो कितना हो जाएगा, आठ होना चाहिए। इसको चेक कीजिए, एक सौ चवालीस गुना बारह प्लस छः भागा तीन माइनस चौदह, दो कितना अधिक हो जाएगा, अट्ठारह तो आएगा नहीं, ये तो कंफर्म नहीं होगा। पहला वाला चेक कर लेते हैं, एक सौ चवालीस भागा बारह, फिर ये कितना प्लस एंड गुना को, प्लस एंड गुना को रिप्लेस करेंगे, गुना छः प्लस तीन माइनस चौदह, तो ये हो गया बारह बरछक बहत्तर माइनस पचहत्तर माइनस चौदह, इकसठ। ये आंसर जो है अट्ठारह ना होके आठ होना चाहिए, ठीक है, मेरे ख्याल से ये वाला जो है गलत है, ठीक है। यहाँ पर इक्वेशन में आठ होना चाहिए, तो कौन सा होगा ऑप्शन नंबर, यहाँ पर जो है आठ होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। फिर भी आप इसको देखिएगा। यहाँ पर देखिए क्या है कि सात लोग बैठे हुए हैं, seven friends M N O P Q R S are sitting on straight bench facing towards east. कितने सात लोग बैठे हैं और ईस्ट की ओर मुख करके बैठे हैं। तो मान लीजिए ये वाला जो है बैठा हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और मान लीजिए ईस्ट जो है इधर है, ईस्ट इधर है, ठीक है। ईस्ट जब इधर है और इधर हम लोग क्या मानते हैं लेफ्ट, और इधर मान लेते हैं क्या राइट हो गया। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है कि P is sitting exactly at the middle position, यानी कि P जो है कहाँ पर एकदम बीच में बैठा हुआ है। तो तीन इधर छोड़ दिए, तीन उधर छोड़ दिए, बीच में जो है P को बैठा दिए। उसके बाद only four friends are sitting to left of M, M के लेफ्ट में जो है केवल चार लोग बैठे हैं, तो M के लेफ्ट यानी M यहाँ बैठाना होगा, तभी लेफ्ट में केवल चार लोग बैठेंगे, एक दो तीन चार। Only Q is sitting between R and S, R और S के बीच में केवल Q बैठा हुआ है, तो देखिए R और S यहाँ भी दे सकते हैं, तभी दो, और यहाँ पर तो होगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि दो है बीच में नहीं है। तो यहाँ पर या तो R दें या फिर S दें, या फिर R यहाँ दें S यहाँ दें, लेकिन ये कंफर्म है कि बीच में मेरा कौन बैठेगा, Q बैठेगा। O is third sitting third to the right of S, S के राइट में थर्ड पर कौन है। अब देखिए S को अगर अंत पे बैठा देंगे तो हम राइट ही चल सकते हैं, और यहाँ से चलेंगे राइट में, अगर एस यहाँ होगा तो राइट में थर्ड पर कौन होगा, थर्ड चलना है थर्ड पर, ठीक है। एस अगर यहाँ बैठा देंगे तो थर्ड पर इधर देखिए पी है, तब तो नहीं होगा, एक दो तीन पी हो जाएगा। तो हमको यहीं पर जो है क्या बैठाना होगा, एस बैठाना होगा, ठीक है। एस जो है यहाँ पर बैठाना होगा, तभी हम थर्ड जो है चल सकेंगे। तो यहाँ बैठा दिए एस, और एस के राइट में थर्ड पर कौन हो गया, ओ हो गया। यहाँ क्या हो गया, आर हो गया। अब एक ही बच गया, कौन, एन बच गया, तो एन को जो है यहाँ लिख देंगे। क्वेश्चन क्या है, who is sitting at the second place from the right end. तो राइट एंड ही है, तो राइट एंड से जो सेकेंड प्लेस पर कौन है, ये है।
तो यहाँ पर कौन है सेकंड प्लेस पर? ओ है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एनालॉजी का क्वेश्चन है, पाँच से नौ बनाना है, तो पाँच से नौ के बीच में डिफरेंस देखिए सभी में अलग अलग है। तो पाँच से नौ बनाना है तो पाँच गुना दो ले सकते हैं, दस माइनस एक, ठीक है, पाँच गुना दो माइनस एक, तो ये कितना हो गया? नौ हो गया। अब इसी तरह एक इक्कीस गुने दो बयालीस माइनस एक इकतालीस, ठीक है। उसी तरह क्या हो गया, बारह गुने दो चौबीस माइनस एक क्या हो गया, तेईस हो गया, ठीक है। तो ये तो बहुत आसान हो गया। इसको देखिए और एक तरह से बना सकते हैं, ये समझ में आ गया। दो गुना से एक कम, दो गुना से एक कम, चौबीस माइनस एक हो गया तेईस। इसको कैसे बना सकते हैं, ये आसान मेथड है। पाँच पर स्क्वायर हो गया तो कितना हो गया पच्चीस, पच्चीस में से आप चार पे स्क्वायर कीजिए तो हो गया सोलह, डिफरेंस हो गया नौ। इक्कीस पर स्क्वायर कीजिए तो क्या हो गया चार सौ इकतालीस। बीस पर स्क्वायर कीजिए तो कितना हो गया यहाँ पर चार सौ, देखिए फोर्टी वन। और यहाँ पर फिर बारह पर स्क्वायर कीजिए तो कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस। फिर जो है ग्यारह पर स्क्वायर कीजिए तो एक सौ इक्कीस, एक कम पर स्क्वायर करना है तो ये कितना हो गया थ्री और ये कितना हो गया टू, तो इससे भी जो है करेक्ट आंसर होगा। तो पहला वाला जो है आसान है, ठीक है, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन हो गया। Select the set in which the numbers are related in the same way are as the as are the numbers of the following set. यहाँ पर जो है एक पैटर्न है, सेम पैटर्न हमको फाइंड आउट करना है। तो देखिए नौ प्लस पंद्रह चौबीस, चौबीस से तीन अधिक कितना हो गया सत्ताईस हो गया। इसमें देखिए नौ प्लस छः पंद्रह, पंद्रह प्लस तीन क्या हो गया अठारह, पंद्रह प्लस पच्चीस कितना हो गया चालीस, चालीस माइनस पाँच यहाँ करेंगे तभी जो है पैंतीस हो रहा है, तो ये फॉलो नहीं किया इसके जैसा, ये जो है पैटर्न नहीं है, इसके जैसा जो है पहला वाला फॉलो किया। और कोई फॉलो कर रहा है क्या? इक्कीस है, पैंतीस है, तो ये कितना हो गया? छप्पन हो गया, छप्पन तो छप्पन का छप्पन ही हो गया, तो ये भी जो है ये दोनों नहीं होगा। तो पहला वाला जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये इससे रिलेटेड है, सेम जो है ये किससे रिलेटेड होगा। तो सोल्जर्स किसमें होता है, सैनिक जो होगा ये किसमें होगा, आर्मी में होगा। उसी तरह म्यूजिशियन, म्यूजिशियन किसमें होगा, यानी बजाने वाला किसमें होगा, बैंड में होगा ना, बैंड में, बैंड एक ग्रुप होता है। फॉल्क मतलब क्या होता है, झुंड। जैसे भेड़ हो गया तो भेड़ किसमें होता है, झुंड में रहता है। गैंग मतलब कोई लोगों का गैंग हो गया। कॉलोनी मतलब क्या हो गया, घर में जो रहता है उस टाइप का। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा बैंड होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये कोर्स ऑफ एक्शन का सवाल है। तो यहाँ पर क्या कर रहा है कि all the central government employees went on strike due to non implementation of the pay commission. तो यहाँ होना चाहिए सेवन्थ पे कमीशन। सातवें वेतन आयोग का कार्यान्वयन न होने के कारण सभी केंद्र सरकार के कर्मचारी हड़ताल पर चले गए। अब जब ऐसा स्टेटमेंट है, हड़ताल पर तो चला गया है, तो इसका कोर्स ऑफ एक्शन क्या कीजिएगा। तो कोर्स ऑफ एक्शन पूरा जो है एकदम नेगेटिव भी नहीं लेना है, ऐसा लेना है जो बैलेंस करके हम चल सकें। तो पहला हो गया कि pay commission should be implemented immediately. देखिए ये जो इमीडिएटली दे दिया वर्ड, इसी कारण से ये जो है गलत हो गया। तुरंत मतलब ऐसा नहीं है कि तुरंत सब कुछ के लिए जैसा किया तो तुरंत तुरंत ही काम वर्क करना, ये जो है वर्ड इस टाइप का रहेगा तो ये जो है गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें जो है सोचने विचारने की ज़रूरत है, तुरंत इस टाइप के में जो है आप कोर्स ऑफ एक्शन नहीं लेते हैं, चूँकि केंद्र सरकार पर क्या उसका जिम्मेवारी है, कितना भार है, इस सेवन्थ वेतन आयोग को वो दे सकता है कि नहीं दे सकता है। चूँकि हड़ताल पे गए हैं कर्मचारी, यानी कि गवर्नमेंट जो है क्या है कि इस पर जो है वो सोच विचार करे, लेकिन यहाँ पर क्या है कि तुरंत अगर आप दे दिया जाएगा तो हर बार वो हड़ताल पे कर्मचारी जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है। तो ये इमीडिएटली वाला वर्क नहीं है। दूसरा क्या है कि all central government should be suspended. देखिए अभी सेवन वेतन आयोग जो है वो नहीं दिया है, केंद्र कर्मचारी हड़ताल पर गए हैं, अगर उनको निलंबित कर दिया जाएगा तो कंडीशन और ख़राब हो जाएगा, ठीक है। ये जो है स्टेटमेंट को ही जो है बर्बाद कर देगा और जो है ये ख़राब हो जाएगा, तो ये भी जो है नहीं होगा। तो इसमें neither one not two follows best होगा, ठीक है। तो कैसे करके सिचुएशन को बैलेंस करके चलना है ये इसमें आपको जानना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है, ये, अ, समय का क्वेश्चन है क्लॉक वाला का। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि reaching the place of meeting twenty minute before eight fifty hour, ठीक है। मान लीजिए कि अभी जो है आठ पचास हो रहा है, इससे बीस मिनट पहले पहुंचता है, बीस मिनट पहले पहुंचता है, यानी कितना पर साढ़े आठ बजे पहुंचा, ठीक है। संजय फाउंड हिमसेल्फ, ठीक है, Sanjay found himself thirty minute earlier than the person who came forty minute eight, यानी कि संजय जो है अपने को खुद को कितना बजे, तीस मिनट पहले पहुंचता है, earlier than the person who came चालीस मिनट लेट। यानी कि ये जो है अभी आठ तीस में संजय का टाइम है, किसका है, संजय का, और ये देखता है कि हम जो है तीस मिनट पहले पहुंच जाते हैं, तीस मिनट पहले पहुंच गया, इसका मतलब क्या हो गया, ये एक्चुअल में कितना बजे पहुंचना चाहिए था, ये जो है तीस मिनट पहले समय है, तो एक्चुअल में कितना टाइम था, नौ बजे होना चाहिए था, तभी देखिए इससे तीस मिनट पहले जो है आठ तीस होगा, ये अभी का समय है, ठीक है। ये अब नौ तो बज गया, ठीक है। अब ये जो है चालीस मिनट व्यक्ति तीस मिनट पहले है, यानी कि ये नौ बजे से तीस मिनट पहले साढ़े आठ बजे था, यानी कि अभी जो है नौ बजे। अब ये बोलता है Sanjay found himself earlier than the person who came कितना, फोर्टी मिनट लेट। अब ये जो पर्सन का टाइम था ना, अब ये पर्सन जो है चालीस मिनट लेट आता है, ये पर्सन जो है चालीस मिनट लेट आता है, यानी इसको चालीस मिनट पहले आना चाहिए था, यानी कि आठ बजकर बीस मिनट आना चाहिए था। ये नौ बजे मतलब क्या हो गया, आठ बजकर साठ मिनट। अगर इसको आप आवर और मिनट में तोड़िए तो आठ बजकर साठ मिनट, तो चालीस मिनट पहले यानी आठ से चालीस माइनस कर देंगे तो आठ बजकर बीस मिनट। तो ये जो होगा इसका एक्चुअल टाइम होगा, ठीक है। जो नियमित समय था शेड्यूल्ड वो कितना है, आठ बज के बीस मिनट है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए यही है, तेरह को तोड़ना नहीं है, तो यहाँ पर नौ है सोलह है, तो नौ और सोलह में पैटर्न दिख रहा है, स्क्वायर है, तो डायरेक्टली पहले आप इसको तोड़ के ही देखिए, तीन हो गया और यहाँ पर क्या हो गया, चार हो गया, बीच में कितना है, इक्कीस है, ठीक है, बीच में इक्कीस है। अब देखिए इक्कीस है तो आपको समझ में आ रहा है कि इक्कीस तीन चार से कैसे ला सकते हैं। इसको गुना किए तो ये कितना हो गया, बारह हो गया, और इसको उल्टा कर दिए तो इक्कीस हो गया। यहाँ देखिए कितना है, सात है, और यहाँ कितना पाँच है, गुना कर दिए पैंतीस, पैंतीस को उल्टा करेंगे तो बीच वाला आएगा। फिर ये कितना हो गया, चार, और ये कितना हो गया, आठ, ठीक है। तो ये चार गुने आठ हो गया कितना, बत्तीस, और बत्तीस को उल्टा कर दिए तो तेईस। तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। ये भी नहीं देखिए आएगा, ये भी नहीं आएगा, क्योंकि पाँच चौका बीस है, यहाँ ग्यारह है, ये छः का है, पाँच तीस है, तो डायरेक्टली तीस ही दे दिया है। ये नौ है, ये क्या है, छः, नौ छक चौवन, यहाँ पर कितना होना चाहिए, फोर्टी फाइव होना चाहिए, लेकिन ये भी नहीं है। तो इसका correct answer option number A होगा। अब यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है कि x is seventh from the top, ठीक है, ये टॉप से जो है x जो है कितना है, सेवन्थ पोजीशन पे है, while y is sixteen position from the bottom ranking, ठीक है, y जो है क्या है, बॉटम से सिक्सटीन पोजीशन है। ये आपस में जो है जगह को चेंज कर लेता है, ये आपस में जगह को चेंज करता है, तो x जो है ऊपर से इक्कीस हो जाता है, x किधर से हो जाता है, ऊपर से, x जो है इक्कीस हो जाता है ऊपर से, ठीक है, ऊपर से जो है इक्कीस हो जाता है जब ये चेंज कर लेता है तब, ठीक है, चेंज कर लेता है तो ये ऊपर से इक्कीस हो जाता है। तो देखिए x जो है ऊपर से इक्कीस हो जाता है। अब x का अगर इसको देखेंगे, ये ऊपर से दिया गया है और ये जो है हम्म जब ये पोजीशन चेंज चला जाता है, ये जो है यहाँ चला गया और ये जो है यहाँ आ गया, लेकिन तो उस कंडीशन में क्या हो गया कि ये जो है ये इक्कीस हो गया और सात इधर कितना हो गया, उन्नीस हो गया। हम्म, तो ये सातवां हो गया और ये जो है अब इक्कीस हो गया। यानी कि जब लेफ्ट साइड से दिया जाए, लेफ्ट और राइट से जो पोजीशन दिया रहेगा, तो हम टोटल निकालने के लिए क्या करते हैं, माइनस वन करते हैं, दोनों को सम करके माइनस वन कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या बोला था कि ये जो है पोजीशन को क्या करता है, चेंज कर लेता है आपस में। एक्स के जगह में वाई चला जाता है, वाई के जगह में एक्स चला जाता है। यानी अब जो एक्चुअल में एक्स जो है ये जब पोजीशन को चेंज कर लिया है तो एक्स कहाँ पर आएगा, एक्स देखिए कहाँ पर आ जाएगा, एक्स यहाँ पर आ गया, वाई जो है यहाँ पर आ गया। और एक्स जो है ऊपर से कितना है, अब नया वैल्यू कितना है, इक्कीस है, ठीक है, अब इक्कीस है। यानी एक्स का जो पोजीशन है वो अब कितना है, इक्कीस है, ठीक है ना। अब इसको भूल जाइए, ये वाला को भूल जाइए और इसको जो है यहाँ पर आप लिख दीजिए, ठीक है। तो बस हमको क्या करना है कि जैसे इस प्लेस को ही लेंगे, ये प्लेस, ठीक है, ये वैल्यू, तो लोग तो बदल गए लेकिन घर तो वही रहा। मान लीजिए यहाँ एक घर है, यहाँ पर एक घर है, ठीक है। तो क्या हो गया कि पहले y जो है इस घर में रहता था और x जो है इस घर में रहता था। अब लोग बदल गए लेकिन घर का पोजीशन तो वही है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है इस घर में y जैसे घर में रहता था वहाँ पर x आ गया, x के जगह में y आ गया, लेकिन घर तो वही है, ठीक है, घर तो वही है, ठीक है, ये वाला घर क्या है, वहीं का वही है। तो इस घर का पोजीशन ऊपर से इक्कीस आ गया, तो देखिए ये दोनों पैरेलल में है, तो तो हम टोटल नंबर ऑफ पर्सन निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल नंबर ऑफ पर्सन निकालने के लिए जो ऊपर से रैंक दिया है इक्कीस प्लस जो नीचे से दिया गया है सोलह, उसको ऐड करके प्लस वन कर देंगे, तो यहाँ कितना हो जाएगा, ऐड करके प्लस वन कर दिए तो ये कितना हो गया, तो इक्कीस में सोलह, इक्कीस प्लस सोलह हो गया सैंतीस, और ये कितना हो गया छत्तीस हो गया। टोटल नंबर ऑफ पर्सन छत्तीस हो गया। वही वाला लगाए कि टोटल निकालना है तो left plus right minus one, या फिर टॉप पे अगर दिया है top plus down minus one, ठीक है, तो वही किए। अब देखिए ऊपर से यहाँ पर दिया हुआ है ये, अब इस घर में कौन चला गया है, वाई चला गया है, यहाँ पर जो है अब वाई चला गया है, ठीक है। तो y का नीचे से स्थान क्या होगा, y का ऊपर से स्थान क्या दिया हुआ है, y से जो है ऊपर से स्थान क्या दिया हुआ है, अब चूँकि चेंज हो गया है ना, यहाँ भी एक घर होगा, ये जैसा घर है यहाँ भी एक घर होगा, और यहाँ पर y आ गया है, तो इसका जो है नीचे से क्या होगा, तो ये वाला लेंगे, ये वाला लेंगे, यहाँ ऊपर से जो है सेवन्थ पोजीशन पे है तो नीचे से लेंगे, तो डायरेक्टली अब इसको है, तो यहाँ पर क्या होगा, डाउन से क्या होगा, किसका, y का, तो टोटल हो गया कितना, छत्तीस टोटल है, माइनस सात इसी में देंगे कि टोटल में आपको डाउन निकालना है, टोटल में टॉप से निकालेंगे, टॉप से सेवन है और यहाँ प्लस वन कर दिए, यानी ये कितना हो गया, सैंतीस माइनस छत्तीस पॉइंट थर्टी एट पोजिशन हो जाएगा वाई का, तो यही वाला हो गया, ठीक है। तो डायरेक्टली जो है इस टाइप के क्वेश्चन में अगर क्वेश्चन आपको याद रखता है कुछ नहीं करना है, आपको बस क्या करना है कि चेंज होके जो है ऊपर से देखिए 21 पोजीशन पे x आ गया, तो y वाला पोजीशन जो नीचे से दिया गया है और चेंज होने के बाद जो x का पोजीशन उसको ऐड कर लीजिए, 16 प्लस इक्कीस माइनस एक कितना हो गया, ये हो गया इक्कीस में वही सोलह प्लस सैंतीस माइनस एक हो गया छत्तीस। अब इस छत्तीस से जो है ये टोटल, टोटल निकल गया, ये क्या हो गया, टोटल निकल गया। अब जो है ऊपर से जो है x का दिया हुआ है, अब चेंज हुआ है तो x के जगह में y चला गया है, यानी कि आफ्टर चेंज के बाद जो है Y का पोजीशन कितना हो गया है, सेवन्थ ही रह जाएगा, जहाँ पहले x था वहाँ y पहुँच गया है, तो ये हो गया ऊपर से टॉप से, तो नीचे से कितना हो जाएगा टोटल में हमको इसको माइनस कर देना सेवन प्लस एक, तो ये कितना हो जाएगा थर्टी हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, तो थर्टीएथ पोजीशन हो जाएगा। तो यही बस करना है। अब यहाँ पर देखिए निश्चित कूट भाषा में जो है ऑल मीन्स आर सम लिखा गया है। अब जो है मान लीजिए इक्वेशन वन है, इक्वेशन ये टू है, तो इस इक्वेशन देखिए फ्यू मीन्स सम है, ऑल मीन्स सम है, यानी कि यहाँ पर जो कोड होगा, जैसे यहाँ मीन्स और सम कॉमन है, यहाँ भी मीन्स और सम कॉमन है, हमको ऑल का निकालना है। तो मीन्स और सम अगर कॉमन है दोनों में तो कोड भी कॉमन होगा। तो देखिए मीन्स और सम है तो इसका कोड कितना है, दो को, जैसे यहाँ पर कितना है पाँच सात आठ है, यहाँ पर तीन पाँच आठ है, यानी कि जो पाँच और आठ कॉमन होगा, ठीक है। मीन्स और सम में पाँच और आठ क्या होगा, कॉमन होगा। तो यहाँ पहले में क्या हो गया, ऑल हो गया, तो ऑल का क्या बच गया, सिर्फ एक ही बच गया, सात हो गया। अब अगर बोलेंगे कि फ्यू का इसमें क्या होगा, फ्यू का भी जो है कितना हो जाएगा, पाँच आठ हटा देंगे तीन हो गया। अब नीचे में अगर कोई पूछे जैसे ऑल मीन्स नॉट है, तो ऑल का तो हमको पता चल गया सेवन हो गया, तो सेवन काट दीजिए, ऑल भी काट दीजिए। तो मीन्स और नॉट का कितना गया है, एट और फोर दिया है, मीन्स और नॉट का एट और फोर दिया है, और मीन्स और सम का यहाँ पाँच और आठ, यानी मीन्स का अगर क्या हो गया एट हो गया तो सम का क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो यहाँ सिर्फ जो है नॉट बच जाएगा, तो नॉट का कितना चार हो गया। हमको ऑल का ही पूछ रहा था तो ऑल का कितना सेवन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें देखिए नो डॉग्स आर कैट, कोई भी कैट कौन है, डॉग नहीं है, तो ये कैट हो गया, और कोई भी जो है कैट किसमें, डॉग में नहीं जाएगा। तो एक बात इसमें याद रखिए, अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो उसका कंक्लूजन भी पॉजिटिव ही आएगा, और नेगेटिव है तो नेगेटिव स्टेटमेंट का कंक्लूजन नेगेटिव आएगा। Only a few cats are wild, only a few cats are wild, यानी कि कुछ कैट कौन है, यानी ये कॉमन जो पार्ट है ये वाइल्ड में जाता है। कुछ बिल्लियाँ जो है जंगली है। ऑल वाइल्ड आर एनिमल, अब ऑल वाइल्ड आर एनिमल तो एनिमल में लेंगे।
एनिमल हो गया, ठीक है। अब यहाँ आप देखिए all cats are animal, all cats are animal, तो क्या है क्या ये एनिमल का कुछ पार्ट देखिए ये भी जो है कैट के साथ कॉमन हो गया, तो कुछ का रिलेशन बन रहा है लेकिन ऑल का रिलेशन नहीं बन रहा है। यहाँ some cats are not animal, देखिए some cats are not animal, animal और कैट के बीच में आप देखिए एनिमल और कैट के बीच में एनिमल है, कैट के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है, कैट यहाँ है एनिमल यहाँ है, दोनों के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है। यहाँ पर क्या है नेगेटिव रिलेशन दिया है, तो डायरेक्टली जो है ये गलत होगा, तो गलत होगा। तो आप चेक कीजिए कि दोनों में यहाँ देखिए कैट और यहाँ भी एनिमल और यहाँ कैट और यहाँ भी एनिमल कॉमन है दोनों। और यहाँ जो है ऑल और सम नॉट का केस है, ऑल है और सम नॉट का केस है, यानी एक पॉजिटिव हो गया और एक नेगेटिव हो गया। तो इस टाइप के केस में आइदर और का केस बनेगा, इसलिए आइदर वन और टू फॉलोज, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसको 150 से अभी आप बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया गया है कि पासे का अलग अलग परिस्थितियाँ छः के जो है फलक के विपरीत क्या होगा। तो ये दो में अगर एक कॉमन है, एक फलक कॉमन है तो क्लॉकवाइज चलकर हम लोग निकाल लेंगे। तो इन दोनों में देखिए, इन दोनों में देखिएगा तो आप देखिए यहाँ पर तीन दो पाँच और यहाँ पर देखिए दो और पाँच जो है आपस में क्या है, कॉमन है। तो तीन का विपरीत जो बच जाएगा, अगर दो फलक कॉमन होगा, दो फलक कॉमन होगा तो तीसरा आपस में ऑटोमेटिक जो है क्या हो जाएगा, विपरीत हो जाएगा। जैसे दो और पाँच यहाँ भी है, दो और पाँच यहाँ भी है, तो दो फलक मेरा कॉमन है, तो तीन के जो है विपरीत क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो छः का विपरीत क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ये तो इन दोनों से मान लीजिए पहला, ये दूसरा और तीसरा का। अब दूसरा और तीसरा वाले से अगर हम देखें, दूसरा और तीसरा से अगर देखते हैं तो दूसरा और तीसरा में अगर देखिएगा तो ये क्या पता चल रहा है, तो दूसरा और तीसरा में देखिए तो इसमें कौन सा कॉमन है, इसमें कोई भी कॉमन नहीं है, इसलिए इन दोनों से जो है छः का विपरीत जो है नहीं निकाल सकते हैं, कॉमन रहना चाहिए। अब पहला और तीसरा में देखेंगे तो आप देखिए तीन कॉमन है, पहला और तीसरा से तीन कॉमन है, तो फर्स्ट और थर्ड का यूज़ करके जो है कॉमन है, एक ही फलक यानी कॉमन हुआ, तो एक फलक में जो है क्लॉकवाइज चलेंगे, तीन से घड़ी के दिशा में चलेंगे, दो फिर पाँच फिर तीन, यहाँ भी घड़ी के दिशा में चले, फिर यहाँ से घड़ी की दिशा, यहाँ से यहाँ। इसको लेते हैं तो तीन के बाद क्या हो गया, दो हो गया, दो के बाद पाँच हो गया, फिर तीन का तीन यहाँ लिखे, तीन के बाद जो है एक हो गया, एक के बाद चार। तो इसका मतलब दो और एक क्या है, आपस में विपरीत है, पाँच और चार विपरीत है। अब जो है ये कॉमन है तीन, तो तीन का विपरीत कैसे निकालेंगे, जो नहीं दिख रहा है वो विपरीत होगा। तो इन दोनों देखिए एक और तीन में कौन नहीं दिख रहा है, मात्र एक है नंबर नहीं दिख रहा है, वो कौन है, छः है। तो तीन का विपरीत क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, छः का विपरीत तीन हो जाएगा, एक ही बात है। अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, इक्कीस लाना है, पाँच पर स्क्वायर लीजिए तो ये पच्चीस हो गया, दो पर स्क्वायर लीजिए तो कितना हो गया, चौबीस हो गया, सॉरी चार हो गया, दो पर स्क्वायर कितना हो गया, चार हो जाएगा। अब अगर इसका डिफरेंस लेंगे तो कितना हो गया, इक्कीस हो गया। यहाँ भी लेंगे, छः पर स्क्वायर लीजिए छत्तीस, चार पे स्क्वायर लीजिए तो कितना हो गया, चौबीस, सोलह, ये हो गया सोलह, डिफरेंस कितना हो गया, बीस हो गया। यानी इसका स्क्वायर लेंगे और इसका स्क्वायर लेंगे और डिफरेंस निकाल देंगे तो ये वाला होगा। उसी तरह इसमें लिखिए, आठ का स्क्वायर कितना हो गया, चौंसठ हो गया, ठीक है। और चौंसठ जो है पचपन से कितना अधिक, इन दोनों का डिफरेंस इतना है, यानी कि मान लीजिए एक्स स्क्वायर है, ठीक है, तो चौंसठ माइनस एक्स स्क्वायर बराबर पचपन, तो ये चौंसठ माइनस पचपन बराबर एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो गया, नाइन, एक्स का वैल्यू कितना हो गया, तीन हो गया। तो इतना करने का ज़रूरत ही नहीं था, एग्ज़ाम में जो है इतना नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये चौंसठ, चौंसठ से पचपन कितना अधिक है, नौ अधिक है, नौ एक स्क्वायर नंबर है तो स्क्वायर रूट निकाल देंगे, तीन हो जाएगा। अब इसमें आइए, on the basis of direction north is called west. North को जो है हम जानते हैं घड़ी का कैसा होता, ये जो है डायरेक्शन में ऊपर नॉर्थ होता है, नीचे जो है आ, साउथ होता है, ये ईस्ट हो गया, ये जो है वेस्ट हो गया, इसके बीच में जो है नॉर्थ ईस्ट हो गया, इधर वेस्ट साउथ हो गया, और इधर जो है क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट हो जाएगा, और इधर नॉर्थ वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए इसको अगर देखते हैं आप तो नॉर्थ वेस्ट हो जाता है, नॉर्थ जो है वेस्ट हो जाता है, इसका मतलब क्या हो गया, नॉर्थ वेस्ट हो गया।
नॉर्थ वेस्ट हो गया, यानी कि नॉर्थ अगर वेस्ट होगा तो देख लीजिए कितना चलना होगा, 90 डिग्री चलना होगा, वो भी किधर, एंटी क्लॉक घड़ी के विपरीत डायरेक्शन में, यानी कि अगर एक हमको पता चल गया तो सब जो है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। देखिए नॉर्थ वेस्ट कहाँ हो जाएगा, अगर एंटी क्लॉक चलेंगे तो साउथ वेस्ट ही दिया होगा, तो नॉर्थ वेस्ट कहाँ ये है, अब 90 डिग्री एंटी क्लॉक चलेंगे तो यहाँ पहुँच गए। तो उसी तरह हमको जो है नॉर्थ ईस्ट में जो है, नॉर्थ ईस्ट कौन सा है, ये वाला है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट कौन सा है, ये वाला है। यहाँ भी हमको जो है क्या चलना होगा, ठीक है, ये वाला है ना, यहाँ से हमको यहाँ चलना होगा, 90 डिग्री ही होगा ना। तो एंटी क्लॉक ये क्या हो गया, एंटी क्लॉक हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। यहाँ भी जो है एंटी क्लॉक में चले 90 डिग्री। अब जो है मिरर इमेज निकालना है, ग्यारह बजकर चालीस मिनट में क्या मिरर इमेज होगा, तो हम जानते हैं कि घड़ी का मिरर इमेज निकालने के लिए जो है आपको ग्यारह साठ से माइनस करना होगा। ग्यारह साठ मतलब बारह ही हो गया, इधर साठ मिनट बराबर एक घंटा, तो इधर ही आप शिफ्ट कीजिएगा आवर में तो बारह ही के बराबर हो गया। तो ग्यारह से साठ से माइनस करना है, तो ग्यारह चालीस से माइनस कीजिए, ये देखिए बीस हो गया और ये डबल जीरो हो गया। तो डबल जीरो में तो कुछ भी नहीं होता है, इसका मतलब डबल जीरो का अर्थ क्या होता है, बारह होता है। तो बारह बजकर बीस मिनट इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक। तो ये हो गया। तो आप इसको इस तरह भी बना सकते हैं, या फिर याद रखिए कि ग्यारह से एक के बीच में अगर समय रहे, ठीक है, तो आप उसको चौबीस घंटे वाले से माइनस कीजिएगा। चौबीस घंटा मतलब तेईस बजकर साठ मिनट, ये चौबीस ही हुआ, साठ मिनट के फॉर्म में है, एक मिनट बराबर साठ मिनट बराबर एक घंटा, तो इसको आप इधर ऐड कीजिएगा, ये आवर के फॉर्म में है, ये मिनट के फॉर्म में है, तो एक घंटा के बराबर इधर ऐड कीजिएगा तो एक प्लस हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, ठीक। और बाकी जो है एक्सेप्ट दिस में ग्यारह बज के साठ मिनट में माइनस कीजिए, या जनरल तौर पे जो है सभी को तेईस साठ से माइनस कीजिए। तो देखिए ये जो है ग्यारह से एक के बीच में, ग्यारह बजकर ग्यारह से एक के बीच में है, या ग्यारह और एक को लेकर बीच में भी रहेगा तो ये हो जाएगा। तो डायरेक्टली जो है तेईस साठ से माइनस कीजिए, ठीक है, ग्यारह से लेके एक के बीच में रहे इंक्लूडिंग ग्यारह और एक, तो हम लोग तेईस साठ से माइनस कीजिए, तो ग्यारह बजकर चालीस मिनट, तो देखिए बारह बजकर बीस मिनट, ठीक है।
क्योंकि ये वाला जो है रेलवे समय के अकॉर्डिंग, रेलवे में होता है ना चौबीस घंटे वाली घंटे का लेते हैं, घड़ी को चौबीस घंटे वाली जो है रेलवे में वैलिड होता है, ठीक है। और इसमें जो है बारह घंटा, तो रेलवे में क्या होता है कि दोपहर के बाद जो है दोबारा से एक ना बजने के रात दोपहर को तेरह चौदह पंद्रह सोलह ऐसे करके लेते हैं। तो चौदह पंद्रह सोलह लेने के लिए जो है यही चौबीस घंटे वाली सुई का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्या कर रहा है कि राहुल जो है बाएं से अठारहवां है, अमित जो है दाएं से अट्ठाईस है। तो how many students between them with the total number of students between total number of students are forty. ये देखिए रैंकिंग का सवाल है, तो रैंकिंग में दो टाइप का सवाल आएगा। क्या इसमें मिक्स हो रहा है क्या? जैसे ये कोई व्यक्ति है, ये इधर है और इधर से ये पोजीशन इधर है, तो ये क्या है मिक्सिंग वाला नहीं है, ठीक है, ये अलग अलग पोजीशन है। इसमें दोनों का सम करके माइनस वन कर देंगे, ठीक है। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है यहाँ पर है, ठीक, अब व्यक्ति जो है यहाँ पर है, ठीक है। अब यहाँ से इस व्यक्ति का दिया गया है और यहाँ से इस व्यक्ति का दिया गया है, यानी ये देखिए मिक्स वाला हो गया ना, इतना दूर क्या हो गया मेरा, ये कॉमन टर्म मिक्स हो गया। तो कैसे निकालेंगे, लेफ्ट और राइट से देखिए टोटल नंबर ऑफ जो है यदि ग्रेटर देन होगा लेफ्ट प्लस राइट से जो पोजीशन दिया गया है, अगर ज़्यादा होगा तो ये मिक्स वाला होगा, ठीक है, और नहीं दिया है तो मिक्स वाला नहीं होगा। तो देखिए कितना है, अट्ठारह है लेफ्ट से और प्लस कितना है अट्ठाईस है, अठारह अट्ठाईस कितना हो गया, छियालीस हो गया। और छियालीस जो है ये देखिए टोटल से ये लेस होना चाहिए, ठीक है, लेस होना चाहिए। तो, तो ये जो है लेस देन फोर्टी है, यानी ये मिक्स वाला है। तो मिक्स वाला कैसे निकालेंगे कि पहले माइनस कर देंगे, टोटल में जो है माइनस कर देंगे लेफ्ट प्लस राइट। तो जब माइनस कर दिए तो छियालीस माइनस कितना हो गया, फोर्टी हो गया, यानी सिक्स हो गया, ठीक है। अब बिटवीन निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, बीच में कितना है, तो ये छः हो गया, ठीक है, ये बीच में जो है छः हो गया, जिसमें इन दोनों भी काउंट हो गया। ये देखिए जब इधर से लिए, इधर से ये लिए तो इसमें ये भी आ गया, ये भी आ गया, और इधर से लिए तो इसमें ये भी आ गया, ये भी आ गया, यानी दोनों जो है दो बार लिया आया। तो सिर्फ एक बार लेने के लिए तो दो, एक बार लेने के लिए दोनों व्यक्ति को माइनस करेंगे, क्योंकि दोनों व्यक्ति दो दो बार आ चुका है, तो माइनस जब किए तो माइनस कितना कर दिए, टू कर दिए। तो हमेशा जो है टू को माइनस करना ही करना है। तो छः में दो को माइनस कर दिए तो बचा चार, ठीक है। तो ये कितना, चार लोग ही बीच में है, चार लोग जो है वो क्या है, बीच में है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर क्या है, अब देखिए यहाँ पर क्या है कि वाटर इमेज निकालना है ना, वाटर इमेज निकालना है। तो वाटर इमेज निकालने के लिए क्या होगा कि इस तरह से हो जाएगा, टॉप जो है वो क्या बन जाएगा, डाउन बन जाएगा, और डाउन जो है टॉप बन जाएगा। तो यहाँ डी है तो डी जो है उल्टा हो जाएगा। तो डी अगर उल्टा हो गया तो ये देखिए लेफ्ट और राइट में कहाँ पर जाएगा, ये नहीं होगा। डी देखिए ये लेफ्ट साइड से राइट साइड से मुड़ गया, तो ये कब होगा, जब जो है इस साइड में प्लेस होगा, ठीक है। जब हॉरिजॉन्टल में राइट साइड में प्लेस होगा तब क्या हो जाएगा, ये लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट हो जाएगा। लेकिन जब भी नीचे हॉरिजॉन्टली प्लेस है तो ये जो है वाटर इमेज की तरह वर्क करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर वाटर इमेज ही कहा जा रहा है, या फिर वाटर इमेज बोले या दर्पण प्रतिबिंब, दर्पण प्रतिबिंब अगर हॉरिजॉन्टली दर्पण है तो वाटर इमेज की तरह ही जो है वर्क करेगा। लेकिन वर्टिकली अगर राइट साइड में प्लेस किया जाता तो लेफ्ट राइट में चेंज होता। तो इस कंडीशन में सभी जो है उल्टा हो जाएगा, ये एफ ऐसे है तो एफ कैसे ऐसे हो जाएगा। तो देखिए ये यहाँ तक सही है। अब एन ऐसे है तो एन जो है इसी तरह होगा, उल्टा करेंगे तो, ठीक है। अब देखिए इसमें तो चेंज कर दिया गया है, ई के एफ के बाद जेड, ठीक है। तो ये इस साइड से कब आएगा, जब हॉरिजॉन्टली अगर खड़ा रहता, वर्टिकली खड़ा होता तब। तो इसमें ये भी नहीं होगा। आर देखिए, आर को जो है ये इस तरह लिखा गया, इसमें रिवर्स कर दिया गया है तो ये भी नहीं होगा। इसका करेक्ट आंसर ये होगा, सिर्फ जो है लेटर को आपको उल्टा करना है, ठीक है।
अब इसमें देखिए how many squares are in there in the figure. तो अगर इसको देखिएगा तो पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा हो गया, पहला दूसरा तीसरा चौथा, ठीक है। तो जब भी ये जो है रो और कॉलम बराबर होगा तो क्या करना होगा, सिर्फ स्क्वायर कर देंगे। वन पर स्क्वायर प्लस टू पर स्क्वायर प्लस थ्री पर स्क्वायर प्लस फोर पर स्क्वायर, सोलह नौ पच्चीस और इधर हो गया पाँच तो हो गया तीस, ठीक है, तीस हो गया। तो अभी जो है कितना हो गया, तीस हो गया। इसमें इसमें देखिए और भी है, ठीक है, इसमें जो है अभी और भी है, तो अभी तो कितना हो गया, तीस हो गया। अब अगर इधर से देखा जाए, देखिए यहाँ से ये भी स्क्वायर फॉर्म कर रहा है एक, ठीक है, स्क्वायर फॉर्म हो रहा है। और यहाँ से भी आप देखिएगा तो इस टाइप से जो है स्क्वायर बन रहा है, ये देखिए, देखिए स्क्वायर बन रहा है, वही चीज़ है। तो ये भी है एक दो तीन चार, उसी टाइप का वन टू थ्री फोर, यानी पहले वाला में तीस था तो वही चीज़ यहाँ भी कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये तीस हो गया, ठीक, ये कितना हो गया, तीस हो गया। जब ये तीस हो गया तो अब यहाँ पर देखिए एक ट्रायंगल ये हो, ये एक स्क्वायर ये हो गया, एक स्क्वायर ये हो गया, उसी तरह यहाँ पर एक स्क्वायर ये वाला हो गया और एक स्क्वायर जो है यहाँ पर ये हो गया, एक स्क्वायर यहाँ ये हो गया, एक स्क्वायर जो है यहाँ ये हो गया, एक स्क्वायर ये हो गया, एक स्क्वायर ये हो गया, यानी और कितना हो गया, दो स्क्वायर हो गया। इसके अलावा और, और भी है क्या? अब देखिए मिक्स, अगर ये तो अलग-अलग हो गया ना इससे फिगर, अब दोनों को मिक्स किया जाए, अगर दोनों को मिक्स किया, अभी कितना हो गया, साठ दो बासठ, साठ और दो बासठ। अब यहाँ पर देखिए एक तो मिक्स करके ये हो गया, ठीक है, एक मिक्स करके ये वाला हो गया। अब देखिए यहाँ पर अब एक मिक्स करके जो है ये वाला हो गया। अब एक मिक्स किए तो ये हो गया और एक मिक्स किए तो ये वाला हो गया।
ठीक है, ये वाला हो गया। तो अब यहाँ पर देखिए कितना हो गया, चार हो गया, प्लस कितना हो गया और एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ठीक है। ये साठ हो गया, तीस, तीस साठ और दो बासठ और चार छियासठ। इसके अलावा भी और कोई होगा क्या? देखिए इसमें हम्म देखिए अब इसके अलावा भी हम्म ये वाला हो जाएगा। अब अगर इसको लेके चलेंगे, इसमें और है क्या? देखिए ये तो है कि तीस नहीं होगा, साठ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, देखिए तीस उसमें तीस इसमें, और ऊपर में जो हो गया, अच्छा यहाँ पर तो हमने गलत लिख दिया ना, वाइट वाला से जो लिखा, वाइट वाला से जो हमने लिखा ये दो नहीं होगा। यहाँ देखिए दो इधर हो गया और इस तरह करके दो यहाँ हो गया, दो यहाँ हो गया, दो यहाँ हो गया, यानी यहाँ पर जो है आठ होना चाहिए, ठीक है। कितना हो जाएगा ये आठ हो जाएगा, दो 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 करके। इसके अलावा जो है यहाँ कोई भी नहीं होगा। तो ये कितना हो गया सेवेंटी टू। तो टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितना होगा, सेवेंटी टू होगा, ठीक है। तो ये इम्पॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चंस। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर किसी तरह का क्वेश्चन है तो कमेंट आप ज़रूर करें। Thanks for watching working thoughts.